हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 12.1 question number six most important question है बच्चे, बिल्कुल ध्यान से देखिए स्टेटमेंट अपनी एनसीईआरटी की बुक में। A medicine capsule is in the shape of an cylinder with two hemispheres stuck to each of its end. एक मेडिसिन का कैप्सूल है, ठीक है, वो एक सिलेंडर की शेप में है जिसके दोनों कोनों पर हमारे पास क्या है, एक हेमिस्फीयर है, ठीक है। देखिए जैसे जो मेडिसिन का कैप्सूल होता है वो हमारे पास कुछ इस शेप में होता है, ठीक है। यहाँ पे इसको कट करते हैं तो ये बीच वाला पोर्शन हमारे पास क्या है, सिलेंड्रिकल, और यहाँ पे दोनों हमारे पास क्या है, ये हेमिस्फीयर, ठीक है। The length of entire capsule is 14 M M. इस पूरे जो कैप्सूल की जो लेंथ है वो हमारे पास क्या गिवन है, 14 एम एम। दैट मीन्स यहाँ से लेके और यहाँ तक ये जो टोटल लेंथ है ये हमारे पास क्वेश्चन में क्या गिवन है, 14 एम एम, ठीक है। And the diameter of capsule is 5 M M, और इस कैप्सूल का जो डायमीटर है वो हमारे पास क्या है, 5 एम एम। देखिए डायमीटर ये पूरा होता है तो ये पूरा कैप्सूल का जो डायमीटर है वो हमारे पास क्या है, 5 एम एम। सिमिलरली ये भी हमारे पास क्या है, कैप्सूल, कैप्सूल का डायमीटर ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, 5 एम एम। तो ये भी हमारे पास क्या है, 5 एम एम, ठीक है। हमें क्या फाइंड आउट करना है, फाइंड इट्स Surface area. हमें इस कैप्सूल का Surface area find out करना है। देखिए सबसे पहले जो जो हमारे पास स्टेटमेंट में गिवन है हम वही लिखते हैं, ठीक है। क्या गिवन है हमारे पास क्वेश्चन में, इसकी डायमीटर गिवन है, क्या गिवन है, 15 मिलीमीटर। तो लिखिए डायमीटर ऑफ कैप्सूल क्या गिवन है क्वेश्चन में हमारे पास, 5 एम एम, ठीक है। अब देखिए ये हमारे पास पूरा क्या है, डायमीटर, इससे हम रेडियस निकाल सकते हैं। रेडियस क्या होता है, डायमीटर का हाफ। तो रेडियस क्या हो जाएगा हमारे पास कैप्सूल का, रेडियस ऑफ कैप्सूल 5 का हाफ और यूनिट एम एम, ठीक है। अब देखिए इस पूरे कैप्सूल की लेंथ हमारे पास क्या गिवन है, 14 एम एम। लेकिन अगर हम इस बीच वाले पोर्शन सिलेंडर सिलेंडर की अगर हम लेंथ निकाल लें तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस वाले पोर्शन को और इस वाले पोर्शन को दोनों को क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए हम क्या निकालते हैं, इस सिलेंड्रिकल की हाइट मतलब इसकी लेंथ निकालते हैं। लेंथ ऑफ सिलेंड्रिकल कैप्सूल कैसे निकालेंगे? टोटल लेंथ हमारे पास क्या है? फोर्टीन फोर्टीन माइनस ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन। अब देखिए, हमें इतना पोर्शन सब्ट्रैक्ट करना है, यहाँ से ये सब्ट्रैक्ट करना है। अब ये हमारे पास क्या है? इस हेमिस्फीयर का रेडियस और ये भी हमारे पास क्या है? हेमिस्फीयर का रेडियस। तो हम कैसे निकालेंगे? देखिए, हम यहाँ पे लिख भी देते हैं, टोटल लेंथ में से हम, टोटल लेंथ में से हम क्या चीज सब्ट्रैक्ट करेंगे? टू इंटू में रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर। ठीक है, एक बार ये पॉइंट दोबारा देखिए, ये टोटल लेंथ हमारे पास क्या है? फोर्टीन एम एम। हमें इस सिलेंडर की लेंथ चाहिए तो हम इन दोनों पोर्शन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, हमें सिर्फ इस बीच वाले पोर्शन की लेंथ चाहिए। तो एक ऐसे करेंगे, हम इन दोनों को माइनस करेंगे। अब यहाँ से लेके आउटर मोस्ट पॉइंट तक ये हमारे पास क्या है? इस हेमिस्फीयर की रेडियस, और इस तरफ भी हमारे पास क्या है? हेमिस्फीयर की रेडियस। तो ये हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे टू इंटू में रेडियस। रेडियस हमारे पास क्या है? फाइव बाय में टू, फाइव बाय में टू, टू से टू कैंसिल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? फोर्टीन माइनस फाइव, फोर्टीन में से फाइव सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? नाइन, और यूनिट हमारे पास क्या चल रही है? एम एम। अब हमें क्या निकालना है? इस कैप्सूल का सरफेस एरिया फाइंड आउट करना है। देखिए कैसे निकालेंगे, सरफेस एरिया ऑफ कैप्सूल, इन दोनों हेमिस्फीयर का सरफेस एरिया, ये एक हेमिस्फीयर है, देखिए इतना हमारे पास एक हेमिस्फीयर है, ठीक है, और अगर हम इस चीज को निगलेक्ट कर दें तो ये एक हेमिस्फीयर है, तो दो हेमिस्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है, क्योंकि हमें क्या निकालना है? सरफेस एरिया, हमें टोटल सरफेस एरिया नहीं लेना है, हमें अंदर वाला पोर्शन नहीं लेना है, हमें क्या निकालना है? कर्व्ड सरफेस एरिया। तो क्या हो जाएगा? दो हेमिस्फीयर का curved surface area, two into में curved surface area of both hemisphere, ठीक है, प्लस ये बीच में हमारे पास क्या है? सिलेंडर, तो plus curved surface area of cylinder, ठीक है बच्चों। अब देखिए हेमिस्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? टू आगे इंटू में curved surface area of hemisphere हमें क्या होता है, हमने इंट्रोडक्शन में पढ़ा था, कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है? Two pi r square plus cylinder का कर्व्ड सरफेस एरिया हमारे पास क्या होता है? टू पाई आर एच, ठीक है। अब देखिए, अब जस्ट हमें वैल्यू पुट करनी है, हमारे पास रेडियस है, एच है, हम जस्ट वैल्यू पुट कर देंगे। सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं।
टू इंटू में two, four pi r square plus two pi r h. अब देखिए फोर इंटू में पाई की वैल्यू हमारे पास मेंशन नहीं है तो हम स्टैंडर्ड वैल्यू क्या यूज करेंगे, ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। या फिर अभी देखिए आप इसको ऐसे ही रहने दिए, लास्ट में हम यूज करते हैं pi as it is r. Radius हमारे पास क्या है, फाइव डिवाइडेड बाय में टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव बाय में टू का square plus two. Pi as it is last में सॉल्व करेंगे। रेडियस हमारे पास क्या है, फाइव बाय में टू। अभी क्या curved surface area of cylinder, अभी सिलेंडर की लेंथ यानी हाइट कितनी है, यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक हमने कितनी लेंथ निकाल ली है, नाइन। तो वो ये इसके लिए क्या करेगी, एक हाइट का काम करेगी, तो इनटू में हाइट क्या हो जाएगी नाइन, जो हमने यहाँ पे लेंथ निकाल ली है। ठीक है, सिलेंडर में लेंथ बोलो या आप हाइट बोलो एक ही बात है। ठीक है, अब देखिए टू से टू कैंसिल, इसको सॉल्व करेंगे फोर इंटू में पाई इंटू में फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, टू का स्क्वायर फोर प्लस नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव इंटू में पाई फोर्टी फाइव पाई। ठीक है, कुछ नहीं करना, अब जस्ट बच्चा हमें कैलकुलेशन सॉल्व करनी है। फोर से फोर कैंसिल, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा twenty five pi plus forty five pi. अब twenty five plus forty five को ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा सेवेंटी पाई। अब हम यहाँ पे पाई की वैल्यू यूज कर लेते हैं twenty two upon seven, seventy into में ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इसको कैंसिल करेंगे टेन, ट्वेंटी टू की टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा टू ट्वेंटी। और ये हमारे पास क्या है एरिया, यूनिट हमारे पास क्या चल रही है एम एम, एरिया किसके अंदर होता है स्क्वायर के अंदर, तो यूनिट लगाना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे हम। तो यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी एम एम स्क्वायर। ये हमारे पास क्या आ जाएगा सरफेस एरिया इस कैप्सूल का। ठीक है बच्चों, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो बच्चे इसको लाइक कीजिए और निहान क्लासेस को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.